एक नए वीडियो के साथ स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल पे तो गाई जैसा कि आप सभी को पता है कि समसंग ने हाली में A-Series के तीन फोन्स निकाले थे A10, A30 और A50 अब समसंग ने अपना नया फोन लांच किया है Samsung A80 हाला कि जो अभी इंडिया में लांच नहीं हुआ है तो आज के टोपिक में हम समसंग A80 के बारें बात करने वाले हैं कि वो इंडिया में कब लांच होगा और उसकी क्या प्राइज होगी और उसके क्या स्पेसिफिकेशन्स है तो देर ना करते हुए चलिए वीडियो को इस्टार्ट करते हैं डिस्प्ले की बात करें तो यह 6.7 इंच फुल एडी सुपर अमोले डिस्प्ले के साथ आता है जिसमें कि कोई नौच नहीं है इस फोन में सबसे जड़ा हाइलाइट किया गया है इसके कैमरे को इसमें एक रोटेटिंग कैमरा है जो की प्राइमरी और रियर दोनों के लिए काम करता है प्राइमरी कैमरे की बात करें तो यह 48 मेगा पिक्सल का कैमरा है जो की आता है F2.0 अपर्चर के साथ secondary camera की बात करें तो यह 8 megapixel का है जो की ultra wide angle के लिए होता है और तीसरा camera जो है वो 3D depth के लिए है प्रोसेसर की बात करें तो यह new processor snapdragon 730G के साथ आता है जो की octa को प्रोसेसर है यह 37 mh की live polymer battery के साथ आता है जो की type C quick charging support करता है इस टोरेज की बात करें तो यह phone 128GB internal memory और 8GB RAM का है जो की expendable नहीं है इसमें android pi 9.0 android version है जो की run करता है samsung के one uip traditional feature की बात करें तो इसमें in display fingerprint sensor आता है samsung ने इस phone में 3.5 mm की audio jack नहीं दी हुई है अगर आपको audio सुनना है तो इसके लिए आपको type C का earphone होना चाहिए या आप Bluetooth यूज़ कर सकते है तो अब बात करते हैं इसके प्राइज की इसके प्राइज की बात करें तो expect किया जा रहा है कि इसका जो प्राइज है वो 30,000 से 50,000 के बीच में हो सकता है और रही बात इसके launch date की तो यह इंडिया में मई लाज तक launch हो जाएगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही thank you like and subscribe my channel to get notification of all my upcoming videos